बीच मैदान पर ही बेईमानी पर उतरे मार्नस लाबुशेन। फिर सिराज और कोहली भीड़ गए, दिखा दी औकात। डीएसपी सिराज का खौफ, आउट होने से डरे labuschagne तो अड़ा दिया बल्ला। भारत और ऑस्ट्रेलिया बीच जारी पर्थ टेस्ट मैच का पहला दिन बेहद रोमांचक रहा। इस दौरान मेजबान टीम के बल्लेबाज भारतीय गेंदबाजों को स्लेज करते हुए भी दिखे। मोहम्मद सिराज और मार्नस लाबुशेन के बीच खूब नोकझोंक हुई। इस बीच विराट कोहली भी सिराज के सपोर्ट में उतरे और फील्ड अंपायर से कंगारू बल्लेबाज की शिकायत कर दी। पहले दिन सत्रह विकेट गिरे। ऑप्टस स्टेडियम की तेज और उछाल वाली पिच पर भारतीय टीम 50 ओवर भी नहीं टिक पाई। कमोबेश यही हाल ऑस्ट्रेलिया का भी रहा, जिसने 27 ओवर में अपने सात विकेट गंवा दिए। पहली पारी में भारत को 150 रन पर ढेर करने वाली ऑस्ट्रेलियाई टीम का हाल भी बेहाल है। ऑस्ट्रेलियाई पारी के तेरहवें ओवर में मोहम्मद सिराज ने मार्नस लाबुशेन को गेंद फेंकी। labuschagne ने इस गेंद पर बड़े शॉट लगाने की कोशिश की, लेकिन वह पूरी तरह फेल हो गए। गेंद labuschagne के बल्ले से टकराकर स्टंप की तरफ बढ़ रही थी कि तभी कंगारू बैटर ने गेंद को अपने बल्ले से अलग कर दिया। labuschagne ने गेंद के जब अलग किया, उस समय सिराज गेंद की ओर बढ़ रहे थे, लेकिन labuschagne ने डर के मारे हॉकी की तरह गेंद को सिराज के सामने से दूसरी ओर धकेल दिया, जिसके बाद भारतीय तेज गेंदबाज गुस्सा गया और विरोधी बल्लेबाज labuschagne को घूरने लगे। ऑस्ट्रेलियाई बल्लेबाज भी उन्हें घूरने लगा। अगले कुछ सेकंड तक दोनों के बीच जुबानी जंग चली। दूसरी ओर कोहली भी मार्नस लाबुशेन की हरकत को देखकर गुस्सा में आ गए थे। उन्होंने गेंद मांगी और गिल्लियां गिराते हुए अपना रिएक्शन दिया। कुल मिलाकर कुछ मिनट तक मैदान पर गर्मा-गर्मी का माहौल देखने लायक था।